E-return filing के लिए IT department ने सभी तरह के फॉर्म वेबसाइट पर अपलोड कर दिए हैं और ये फॉर्म असेसमेंट ईयर 2017-18 के रिटर्न भरने में इस्तेमाल किए जाने हैं। अब आपको ई फाइलिंग के वक्त सिर्फ कुछ जरूरी दस्तावेज ही तैयार रखने होंगे। ई फाइलिंग के वक्त पिछले साल का आईटीआर साथ में रखिएगा, बैंक स्टेटमेंट्स, टीडीएस और सेविंग सर्टिफिकेट्स के अलावा फॉर्म 60 भी आपको तैयार रखना होगा। रिटर्न के ई वेरिफिकेशन के लिए आधार नंबर का इस्तेमाल किया जा सकता है और आधार नंबर देने से आईटीआर की कॉपी बेंगलुरु ऑफिस भेजने की जरूरत नहीं पड़ेगी। IT department के मुताबिक 2.5 लाख से ज्यादा लोग आधार से अपना आईटीआर वेरीफाई करा चुके हैं। यह भी याद दिलाएं, 31 जुलाई तक आईटीआर फाइल किया जा सकता है।